Right Info Club के इस video में आप सभी का स्वागत है। इस video में हम एक सवाल का जवाब देने वाले हैं जो कि आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वो सवाल है, क्या हमने Open University यानी कि डिस्टेंस लर्निंग के थ्रू ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, हमने बैचलर डिग्री कंप्लीट की है, तो क्या हम UPSC का एग्ज़ाम दे सकते हैं या फिर नहीं? यानी कि UPSC में सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन जो होता है, IAS या फिर IPS या फिर अदर पोस्ट के लिए जो एग्ज़ाम कराया जाता है, वो एग्ज़ाम दे सकते हैं या फिर नहीं। अगर आप भी इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं तो video लास्ट तक देखते रहिए। इस video को देखने के बाद आपका ये कन्फ्यूज़न बिल्कुल दूर हो जाएगा, चीज़ें आपको बहुत बेहतरीन तरीके से क्लियर हो जाएंगी। दोस्तों, अगर हम बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, जब हम UPSC CSI का नोटिफिकेशन पढ़ते हैं तो वहाँ पर मेंशन क्या किया होता है, minimum educational qualification. A candidate must hold a degree of any of the universities incorporated by an act of the central और state legislature in India और other educational institutions established by an act of parliament or declared to be deemed as a university under section 3 of the University Grants Commission Act 1956 or possess an equivalent qualification. देखिए, यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मेंशन किया गया है वहाँ पर यह कहा जा रहा है कि कैंडिडेट के पास यानी कि उम्मीदवार के पास एक डिग्री होनी चाहिए, एक बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से। वो यूनिवर्सिटी स्टेट यूनिवर्सिटी हो या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो, वो मान्यता प्राप्त होनी चाहिए। यानी कि यूजीसी यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से मान्यता प्राप्त या फिर उससे एफिलिएटेड होनी चाहिए। अगर आपने ऐसी किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, आपने बैचलर डिग्री कंप्लीट किया है, तो आप UPSC CSI का एग्ज़ाम दे सकते हैं, डेफिनेटली आप एलिजिबल होते हैं। आपने ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में कंप्लीट किया है तो आप UPSC CSI का एग्ज़ाम दे सकते हैं। कुछ स्पेसिफिक पोस्ट होती हैं उनके लिए अलग क्वालिफिकेशन है, इसलिए आप वो क्वालिफिकेशन देख लीजिएगा अगर आप किसी अदर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। इसलिए अगर आपने किसी भी यूनिवर्सिटी से, आपने Open University से या फिर आपने डिस्टेंस या फिर हम कह सकते हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है या फिर आपने regular university से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो आप UPSC CSI का एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसके अलावा जो अदर गवर्नमेंट एग्जाम्स होते हैं जहां पर एनी डिसिप्लिन या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है ऐसा मेंशन किया गया होता है, आप उन सभी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एग्जामिनेशन दे सकते हैं। देखिए दोस्तों, UPSC CSI की बात करें तो इसके सिलेक्शन process में तीन स्टेज होती हैं। पहली स्टेज होती है प्रीलिम्स यानी कि प्रारंभिक परीक्षा, दूसरी स्टेज होती है मेंस यानी कि मुख्य परीक्षा, तीसरी स्टेज होती है इंटरव्यू यानी कि साक्षात्कार। आपको तीनों स्टेज बेहतरीन तरीके से क्लियर करनी होती हैं, तब आपको पोस्ट मिलता है जो आप प्राप्त करना चाहते हैं। इसलिए आपको इन तीनों जो स्टेज है अच्छे तरीके से क्लियर करना है, खूब मेहनत करनी है। अगर आप खूब मेहनत करेंगे, चीज़ें बेहतरीन तरीके से करेंगे तो डेफिनेटली आप उस पोस्ट को प्राप्त कर पाएंगे जो आप पाना चाहते हैं। मुझे उम्मीद है ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी और आपका ये जो सवाल है उसका जवाब आपको मिल गया होगा। इस video को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये video आपको पसंद आया हो तो इस video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।